नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Anurag. Welcome back to Lal classes. अभी हमारी जो क्लास चल रही है how to learn hard words through root words, उसमें हमारा जो आज रूट वर्ड आने वाला है वो है लॉजिस्ट। लॉजिस्ट का मतलब होता है लॉजी, और लॉजी हमारा एक ग्रीक वर्ड है, इसका मतलब होता है स्टडी। ओके, अब स्टडी और लॉजिस्ट से हमारे टोटल पांच वर्ड बन, बनते हैं। पहला बनता है न्यूरोलॉजिस्ट, दूसरा बनता है गायनेकोलॉजिस्ट, तीसरा बनता है डर्मेटोलॉजिस्ट और चौथा आता है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, फिर लास्ट हमारा कार्डियोलॉजिस्ट। हम समझते हैं पहले न्यूरोलॉजिस्ट क्या होता है। न्यूरोलॉजिस्ट, लॉजिस्ट मतलब हम जानते हैं स्टडी, ओके, और न्यूरो हमारा एक ग्रीक वर्ड है। इस ग्रीक वर्ड का मतलब होता है नर्व, मतलब कि नस से रिलेटेड, ओके, ब्लड वेसल से रिलेटेड। तो जो भी डॉक्टर नर्व को एग्जामिन करता है, ठीक है, जो उसको एग्जामिन करता है उसे हम कहते हैं न्यूरोलॉजिस्ट। ओके, अब दूसरा वर्ड हमारा आया गायनेकोलॉजिस्ट। लॉजिस्ट हम जानते हैं स्टडी, और गाइन हमारा जो वर्ड होता है उसका मतलब होता है वुमेन। तो जो वुमेन की स्टडी करे, वुमेन की जो एलिमेंट्स होते हैं उसकी स्टडी करे, उसे हम कहते हैं गायनेकोलॉजिस्ट। अब आता है हमारा दूसरा तीसरा वर्ड डर्मेटोलॉजिस्ट। डर्मेटोलॉजिस्ट, लॉजिस्ट मतलब हम जानते हैं स्टडी, और डर्मा, डर्मा हमारा एक और ग्रीक वर्ड है, इसका मतलब होता है स्किन। तो जो भी स्किन से रिलेटेड स्टडी होती है, जो भी डॉक्टर स्किन से रिलेटेड स्टडी करता है उसे हम कहते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट। कोई भी बंदा जिसको स्किन की प्रॉब्लम होती है वो कौन से डॉक्टर के पास जाएगा? जो डॉक्टर ने स्किन की स्टडी की होगी। तो वो जो डॉक्टर ने स्किन की स्टडी करी होगी उस डॉक्टर को हम कहते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट। ओके, हमारा चौथा वर्ड आया ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट और ऑप्थेल्मोस मतलब हमारा होता है आईज। ओके, अब जो आईज की स्टडी करे उसे हम कहते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। उसके बाद हमारा लास्ट वर्ड आया कार्डियोलॉजिस्ट। कार्डियोलॉजिस्ट हमारा ये कार्डियो वर्ड जो आया वो कार्डियक से आया है, ये भी हमारा एक ग्रीक वर्ड है और इसका मतलब होता है हार्ट। तो जो भी बंदा जिसको भी हार्ट से रिलेटेड एलिमेंट्स होते हैं, जो भी प्रॉब्लम्स वगैरह होती है, जब वो कोई डॉक्टर को दिखाने जाता है तो वो जो डॉक्टर होगा वो हार्ट से ही स्पेशलिस्ट होगा, हार्ट स्पेशलिस्ट, उसको हम कहते हैं कार्डियोलॉजिस्ट, जिसने कार्डियक की पढ़ाई की होती है। कार्डियक मतलब होता है आ, हमारा हार्ट। ओके, अब ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट मैंने जैसा कि बताया, ऑप्थेल्मोस मतलब होता है आइस, तो जो आइस की पढ़ाई करता है उसे हम कहते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। जिसको भी आई से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है वो डॉक्टर के पास जाएगा तो उस डॉक्टर को हम कहेंगे ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। अब जरा हम सेंटेंस से समझते हैं। When David was six he visited a neurologist. जब डेविड छः साल का था तब उसने विजिट किया, तब गया किसके पास? न्यूरोलॉजिस्ट के पास। तो डेविड को कोई प्रॉब्लम होगी न्यूरो से related, blood vessel blood vessel से रिलेटेड, तो उसी प्रॉब्लम के आ, को दिखाने के लिए वो न्यूरोलॉजिस्ट के पास गया। सेकंड, she is gynaecologist. वो एक गायनेकोलॉजिस्ट है जो कि वुमेन होती है उनकी एलिमेंट्स को, एलिमेंट्स की स्टडी करती है और प्रॉब्लम को सॉल्व करती है। ओके, थर्ड है dermatologist treats those patient who has skin problem. अब जैसा कि मैंने आपको बताया, डर्मेटोलॉजिस्ट वो डॉक्टर होता है जो कि उस पेशेंट को, उन पेशेंट को ट्रीट करता है, देखता है जिनको स्किन की प्रॉब्लम्स होती हैं। ओके, लास्ट हमारा सेंटेंस आया, he has, he has a problem in his eye, he has a problem आप कर लीजिए, उसकी आंख में प्रॉब्लम है। He should go to the hospital where, uh, where ophthalmologist is easily available. उनको वो वाले हॉस्पिटल में जाना चाहिए जहां पर आराम से ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट अवेलेबल हो जाए। ओके, इसका मतलब ये हुआ कि जहां पर जो आँख का डॉक्टर होता है, जिसको, जिसको आँख दिखवानी है, जो आँख की स्टडी किए होता है, उसे हम कहते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। तो आज हमने समझे पांच वर्ड टोटल। ओके, पहला वर्ड था न्यूरोलॉजिस्ट, दूसरा था गायनेकोलॉजिस्ट, तीसरा था डर्मेटोलॉजिस्ट, फोर्थ था हमारा ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट और लास्ट हमारा जो था आज का वो था कार्डियोलॉजिस्ट। अब नेक्स्ट वीडियो में कुछ और रूट वर्ड के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much.